कि आई चलते हैं आगे सब्स्टिटीशन खतम होने के कगार पर है एंजीपी के कुछ क्यूशन होंबुक में थे और लास्ट में एक सेग्मेंट हमने किया था यह सेग्मेंट था आपका क्लीवेज ऑफ इथर ठीक है बहुत एंट्रस्टिंग चैप्टर है और चैप्टर की के इंट्रस्ट और इंपोर्टेंस को देखते हैं हमें इस पर बहुत ध्यान देना है तो मैं आपको के श्रौक न करा दीता हूं बिल्कुल 7 के जैसा है आपको याद होगा यहां बेंजीन का एंजीपी हो जाएगा and we would get two answer CH2 CD2 OH and in second product क्या होगा बताओ CD2 रिंग से लगा होगा इसकी मिक्यानियम बिल्कुल आप क्या करेंगे 7 की मिक्यानियम की तरह करेंगे 7 में OME लगा हुआ था तो वो नो डाउट बहतर एंजीपी करेगा यह भी करेगा रेट में थोड़ा कम जादा होगा विट दोनों एंजीपी करें 9th 9th is very clear answer में लिख देता हूं answer लिख देता हूं answer in both case either it's a 9th a and b मैंने आपको बोला था एक sulfur वाला जो है that is what यह थोड़ा सा एक कार्बन और है इसमें तो यह mustard gas होता है sulfur वाला जो है mustard gas होता है and your answer is similar cl would be substituted by oxygen cl would be substituted by OH clear and it's very clear कि B का रेट आस A से जादा होगा due to more more nucleophilic more nucleophilic sulfur mustard gas की hydrolysis corresponding oxygen वाले compound से बहुत ज्यादा fast होती है ऐसा sulfur की ज्यादा nucleophilicity की वजय से होता है और because आपको पता है NGP clear but sulfur would we have even more like more strong nucleophile that's why they bought easy sa question in a kuch mechanism बहुत अच्छे तरीके से क्यूं ही talking about question but 10 that's a good question 10th question मैं याद दिला देता हूं आपको it's a acetate it's a tosylate and on arrow again sodium acetate clear so now you can clearly think about ध्यान से सोचें वैसे तो इस compound में दोनों living group है बट रिलेटिव लीविंग टेनेंसी पर अगर ध्यान दिया जाए तो आपका tosylate बहुत अच्छा living group है एसी को मैंने open करके लिख दिया तो शाइलेट जो है वह बहुत अच्छा living group है तो मेरे भाई आप यह भी देख सकते हैं इस लीविंग और यह downside है तो इसका आप यह सो माइनस अब बनने वाली चीज को बहुत ध्यान से देखिए आप इस oxygen ने भी आप से अटक किया यह अक्षिजन की अटक कर रहा है क्योंकि इसका लोगलाइस्ट है और अब आप जबाद ध्यान से देखेंगे तो दोनों तरफ oxygen वेज से ही लगा होगा क्योंकि यह उपर से अटक कर रहा है रही बात आपके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर की तो आप ऐसे बना सकते हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर की तो आप ऐसे बना सकते हैं आप इसका एक और आरेस बना सकते हैं जब आप इसका एक और आरेस बना सकते हैं उसमें आप देखें आप यह बनाएंगे क्लियर लेकिन अगर आप ध्यान से समझें तो ये एक मीजो कंपाउंड है आई मीन केटाइन है बोल सकते हैं आप क्योंकि आप देखें इसमें ऑक्सीजन ऑक्सीजन ये CS3 आइडेंटिकल आरेस हैं बहुत आइडेंटिकल आरेस यहाँ पर देखें प्लस घूम रहा है तो इस समनीजो के टाइन मीजो इंटरमीडियेट ये मीजो इंटरमीडियेट है और आपके पास एक निक्लियोफाई जो बाहर से आ रहा है डैडिस इन अदर दैने सीटेट इस टेट आइन यह दोनों आप तो आपका सीटेट इदर नीचे से अटाइक करेंगा तो ये खुलेगा इस यह उपर यह देख सकते हैं अगर यह सकते हैं चपने करता है और कि सारे लोग देख लें कि कैस्ट नबर टेन का यह अंसर कि मैं हटा देता हूं यह सेग्मेंट डिटा देता हूं कि चले आई कि करते हैं किशन बाइलेवंध इस इजी मेरे ख्याल से यहां नुक्लियोफाइल है आपका जो भी वोटर या एन्योफ है यह इंटर्नल नुक्लियोफाइल हो गया और यह अटाइक करेगा और सील बाहर हो जाएगा इसके एंटी बांडिंग पर टाइक कर गया है तो आपको दरसल एक बहुत सुंदर के टायन मिलेगा बहुत सुंदर के टायन मिलेगा और दिस टाइंग आपका यह साइक्लिक पार्ट कोई कोई NCC नहीं है हर बार क्या होता है आपने अभी तक जो किया उसमें NCC टाइप की चीज़ बनती है या कोई लिविंग टेंडेंसी वाली चीज़ साइक्लिक सेग्मेंट का हिस्सा होती है तो बाहर वाला निक्लियोफाइल से सब्सिट्यूट कर देता है वाट देखें इंट्णल निक्लियोफाइल और येंटी बनिंग है तो बता ये क्या होगा इन जिफिकर बिस आप ने क्या क्या था यूवर किटिंग है तो आपको एक NCC मिलेगा और इस NCC को आप ध्यान से देखें एक आट अप कीतनरी सॉल्ट कैट सुल्ट आप द्यान शक्रण देख का यह anti-bonding होगा को सिएका इन्टी बांड होगा एक इसका इन्टी बांड होगा और थ इस यूद किन अटाक एक एन अड़ प्लेस कहीं भी अटाइक यह कर सकता है तो आपको यह समझना है ज्ञान से समझें अब मैंने 6 की रिंग दी या पांच की रिंग दी ती तोगे सब्सक्राइम प्रोड़ल में अगर सिल यह एक टोड़ता तो तीन की रिंग सिस्टम एक तो यहां करता है यह तोड़ता तो भी तीन की रिंग रहेगी से यहां टाइक गता कि आ इसे साथ की रिंग हरी वन तू थी पॉट फाइप शिक्स इसका अंसर साथ यह आगा है कि बहुत आसान है आपको क्या कर रहा है और यह वन तोड़ दी यह वन टूटेगी बाकि सब कुछ वैसे रहेगा और गेट इस आंसर क्रेश्चन में पांच की रिंग कर लें अगर हम तो छह की रिंग आंसर आजाएगी वैसे यह आंसर है आपर कोई देखते हैं थर्टी सेम इसने से फिंट अर यह दिया हुआ है सल्फर क्लोरी मैं आप देख सकते हैं सलफर ओपर की तरह हैं और ।कि तरफ यह डाउन नहींगे डैस वले डाउन तो डिफरेंट ली ऐत्यक कर्किशे एक्षियागर अगर यह से टैक करके हटा रहा है एनवेच दिया हो आपको तो आपको इधर क्या मिलेगा आपको एक ऐसा ए एंसी मिलेगा सच बताने लिं इससे देक्ट के तुम थोड़े बता का थे दीजी सेयल पाऒगे नहीं ना लगाता है यहँ लगाता यह लगाता है वो सकता यह लगाता इस ने टायक ह Words of a Allah टायक सेलफरने टायक किया तस상 का मेरे भाई AR味 यहां नीचे से टाइक करें यह खुलिए मैं तीनों बना देता हूं फिलाद कि ओएच यहां टाइक करें उसमें यह अंसर मिलेगा आपको एक क्येस्टन यह है कि यहां टाइक कर जाए ओएच तो आपको यह आंसर मिलेगा और एक है कि ओएच यहां टाइक कर जाए इस जगे पर तो मेरे ख्याल से आप समझ गए है कि मेजर आंसर जो होगा यह लास्ट वाला होना चाहिए क्योंकि यह आपर रिंग स्टेंड एंगल स्टेंड नहीं है जितना कि फर्स्ट दो में है तो मे फॉर्ट फिप्ट केस्टन में किया था ओपिन चीन है तो फिसर दिया है विजन डैस बना के करें मैं एक केस्टन चालू करके बता देता हूं तो अब दूसरा कर लीजेगा है ठीक है है कि यहीं कर लेते हैं अटा लेते हैं आई इस केस्टन इस लाइक ओएच अबी यार की एच वाफ ओडीन करेंगे डिक हैं इस लिए बहुत ध्यान से और तसली से केस्टन करना चलो पहले इसे बना लेते हैं यह सी त्री है यह है यह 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 है यह और यह आपका सीस्थरी इसे अपने मन मताबिक बनाते हैं यह यह अपॉलिट कर लेते हैं इस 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 और बी आग एंड इस इस और ओएच तो मेरे ख्याल से बहुत क्लियर है है अगियार को नीचे लने है कुलियरली आपने 120 डिग्री ही घुमाया हुगा तो मिताइल कहां जाएगा अपसटाप सब french कहां जाएगा ऐसे गुमा होगे हो तो मिताइल यहां जाएगा है ऐध्य lowering और ओब ही मात्र सिक्श्टी डिग्री घुमाने तो इस सेंस में सब को घुमाते हैं तो क्या आप समझ पार है मिठाइल बाहर आ जाएगा और एच अंदर है यह तो क्यूस्टन है और आपने लीविंगग ढुऌप संग्ज रहे थे धरसल वह बभी फिधाई्ब लग हरा है कि इसे आप लीविंग रुप समझ रहे थे वह तो निक्ति लेग हुआ यह इसका एंटी बॉंड नहीं और वियार ने टाइक किया और यह तो यह ट गया कि रवाइब क्लियर कट एंसी सी मिल लाया आपको नहीं दिख रहा है तो ध्यान से देखो यहां मिथाईल है और यहां मिथाईल दैस में देख सकते दिसी जो नॉन क्लासिकल के टायन और अब हम इस पर बियार माइनस अटाइक कराएंगे हम इस पर एक और चीज में याद दिलाता हूं ऐसा नहीं लग रहा कि तुम्हें ट्रांस ब्यूट टूइन पर बियार टू डाला है ऐसा नहीं ल किसी इसके साथ इसकी मिरर इमेज भी बनेगी बट फाइनल आंसर सेम होने वाला है यह दोनों सेंटर सेम हैं हमने कली किया हुआ है यार परिशान मत वन्टू प्रेट्स आर और बहुत हर आर एंड ट्रांस प्लस एंटी आंसरोज एराइट्रोग यह अंसर यह अंसर है तो अगले वाला जो केस्टन है 15 उसमें दो आंसर आएंगे यहां एराइट्रोग आया है वह पक्का थ्रियो आएगा सो जो तो प्रिप्टींत क्वेस्टन में आपका जो भी क्वेश्टन तहाँ ओएट्स था यहां वियार था और यह CS 3 CC 3 और HBR प्लीस इसे कर ले ना यह आएगा आपका थ्रियो पक्का थ्रियो आएगा से इस थ्री एस थी एस थ्री पलस मिरर इमेज यह 15th होगा आपका 16th is like बहुत आसान है 16th में कुछ नया नहीं करना था 16th में ऐसा देखा जाता है कि इसका इसकी hydrolysis उम्मीद से थोड़ा fast होती है so what is believed यह sigma bond के electrons nucleophile की तरह करते हैं इंटरनल लीटियों फाइल के तरह भी है करते हैं और दिस इस यूर लीविंग रूप सो वोड़ी अच्छली गेट इस सिग्मा रिजुनेंस के ट्राइं एक्षिंपल जो रेट एक्सपेक्ट किया जा रहा था उससे थोड़ा ज्यादा और उससे ज्यादा आने की वजह से आप यह एक्स्प्लेनेशन देंगे तो कहीं न कहीं सिग्मा बॉन्ड के जो अलक्ट्रॉंस हैं वह भी एंजीपी कर सकते हैं आईटी में सिग्मा बॉन अलक्ट्रॉन नहीं आएगा बट यह एक्ट इग्जाम्पल है 17 और 18 में रेट है रेट ओडर कंपेर कर लेंगर मैं वजय भी बता देता हूं क्या है कि मेरे भाई अगें लुकेट दिस सियल इसका एंटी बॉन्डिंग इस साइड और यहां देख सकते हैं इस साइड में पाई लक्ट्रॉन डेंसिटी पी और वैटल्स होंगे तो यह इंट्रन लिक्रॉफाइल के तरह भी आप करेंगे और सियल को लीव कराएंगे तो आप देख सकते हैं इसका आंसर जो आएगा वो मैं रिटेंडी रख रहा हूं यह पाई लक्ट्रॉन्स के वल एक साइड हिंडर करते हैं यह एक्चली इंट्रैक्ट फ्रॉम वन साइड यू कें से करीकर से लॉक कर लेते हैं एक साइड ताक आसानी से हम यूज कर सकते हैं आउट आप दीस 17-18 केशन एक केशन में और एक्स्टा कराना चाहता हूं आपको अभी इसी समय यह हटाओंगा मैं पहले मैं हटा रहूं हुआ हुआ इन 19 केशन कहा लिखेंगे अ अफ्राइश है कि दिस अस ताइजेसं पिनाकुल पिनाकुल उनके जस्ट बात पढ़ी ती डाय जो ताइजेसं अगर वह भी नहीं आदा रहा तो लीविंग गुरुप में पढ़ा था कि एनच टू को लीविंग गुरुप कैसे बनाते हैं तो एक सुपर लीविंग गुरुप था था एंटू प्लस व युज़ नानो 2-HC-L aqueous-H-C-L what happens actually NH2 लीविंग गुरुप में चन्वर्ट होता है N2 प्लस यह बट इस गिवन विद फिक्स कन्फिगरेशन फिक्स कन्फिगरेशन के साथ दिया गया विज़ुप था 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 थ देगा इड़ शॉम सोट ओफ सुट औफ जितर आयन तो ना रघंसप्त एस के आपका यह ए जो अन्टो प्लस है जो निकलेगा तो असिस्टेंस कर दीगा इन्ट्रनल नुकलिया फिलिक्साइट इन्ट्रनल नुकलिक्साइट एस सिस्ट कर देगा और आपको जो गुझेग it will be something like O and this is like थोड़ा सा समझना पड़ेगा आप तो dash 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 अके, now since we are using water है हमारे system में आपको याद भी हो diagotization का final answer alcohol ही आता so water would attack from this side, ये तो dash है तो water attack करेगा front side से और ये से वापस खोल देगा so what would you get you would get OH2 प्लस ध्यान से यह मिलेगा और यह मिलेगा वेज पर यह यह आखना वेज पर मिलेगा तो आब आप देखें इंट्रमोलिकुलर प्रोटॉन एक्सचेंग होगा यू जस्टेट इल्फा हाइड्रॉक्सी एसेड इसेम कंफिगरेशन अस जस्ट लाइक इन कैश्ट देख सकत आप अगे अगे तो यू कें आप दिसकेश्ट नियोग त्योरी कॉपी अगे तो नाव मुविंग अहेड एस सीट में मैंने कुछ क्श्टन दिये थे आपको आप लेकिन थोड़ा सा हूं ऐली मिनेशन के एक दो लेक्शर होने के बाद अब सीट के क्श्टन सां करेंगे च एक दो लेक्शर हो जाएंगे तो आई यह लास्ट लेक्शर में हमने पढ़ा था थियोरी की बात करेंगर तो था क्लीवेज ऑफ एथर और क्लीवेज ऑफ एथर में बड़ा मज़ेदार काम किया था अपने कर रिवाइस किया है कोल्ड हाई मतलब हमें एक हाई लेना था औ अच्छा आपने देखा कि जब एथर सिमेटिकल था तो बहुत कॉम्प्लिकेशन नहीं थे जब एथर अलग अलग था अक्षिन के लेफ्ट अलग था राइट अलग था तो पॉस्पिलिटीज दो दो आ रही थी और फिर हमने एक ऐसा ही एथर लेकर एक रिएक्शन करी करी दिया नहीं करी थी बोलिए याद है आपको लास्ट और हमने उस रिएक्शन में में कुछ ऐसा दो डारेक्शन दारा एरो बनाया था और मैंने बोला था एचाई ने पहले एच प्लस ने प्रोटोनीट किया में पिछली क्लास में पढ़ा है फिर मैंने कहा था अगर और और से डिसोसियेट हो जाएगा तो केटायन किस पर बनेगा बड़े वाले पर और आई उस पर लगा देना तो यह हमने पिछली क्लास में पढ़ लिया था अब हम इसके आगे चलेंगे यह अटा रहो हुँआ कि एक रियेक्शन भी मैंने लिखी थी एथर कभी बेसिक मिनिम में नहीं तूटते तो उसी के आगे चलने आर ओवार मेरे वाई एन आई या फिर कोई भी हलाइड ले लो आंसर क्या है नो रिएक्शन क्योंकि एथर लिविंग रूप नहीं है और वहीं पर जब मैंने आपको बोला था कि आप हैच लिविंग रूप बना देता है बैस दाइ बढ़ेंगे और कुछ क्योंस करेंगे जैसे मेरे बाई मैंने चोटे चोटे क्योंस दिया आपको च्छी ऑच्छी जस्ट पुटे 18 ओवर ऑक्सीजन इसका कोई विक्यानियम में कोई रोल नहीं है बस यह हमें बताता है कि कौन सा ऑक्सीजन कहां गया आपको इससे कोई टे और छो टे से चाइस त्युप क्योंस यह टने आपगे को आपको ख्छी ओच्छी ओल। 3 and it's a 18 and it's a hi sixth c s3 o c c s3 c s3 c s3 it's a 18 and it's hi 7th 7th is a good question o c s3 and again it's a 18 i i in questions so that we can do it a lot of check questions we have to do it okay so this is 18 12 well as a boss are cases in bananas like a ether me is a b bna sakti i the concept is same कि पहले H plus ने क्या किया होगा इससे प्रोटोनेट किया हो प्रोटोनेट करने के बाद आप मिथाइल मिथाइल देखे आपको पता है इसमें कोई भी 3 डिगरी नहीं नहीं है तो एसन्टू होगा एंट सिमेटिकल केस तो कोई इश्यू नहीं है आई अटाक करेगा यह हड़ जाएगा सिव आंसर उड़ी क्लियर ली देस प्लस CS3 आई बहुत क्लियर कटार सब्सक्राइब ना लुक एट फोर्थ आउक्शन को तुम प्रोटोनेट करोगे एच प्लस अब फिर कोई 3 डिगरी नहीं है तो मेक्यानियम कौन सी लगेगे एसन्टू तो आई माइनस इथाइल पर अटाक करेगा यह आपको सुचना क्योंकि आपको पता है एसन्टू छोटे वाले पर बढ़े हां होता है आफ्टर प्रोटोनेशन ओफ दिस मेडल ऑक्सीजन ओके अरिजिनल रियक्टेंट वुड़ हाव लीविंग रूप लीविंग सेग्मेंट तो इस पर अटाक करके इससे हटा देगा तो आप देखें आई किसके साथ आई किसके साथ चोटे वाले के साथ या बड़े वाले के साथ सोचो आई किसके साथ आयोडीन किसके साथ चोटे वाले के साथ या बड़े वाले के साथ आंसर है चोटे वाले के साथ है यहां मैं आंसर लिख देता हूं आई चोटे वाले के साथ और बड़े वाले के साथ है अपके सब्सक्राइब कर लिए नियुक्त सब्सक्राइब कर लिए अब सब्सक्राइब कर देता है चलो बताओ इस से प्रोटनेट किया आपने इस कारबन पर और इस कारबन पर मेरे भाई इस कारबन पर ना सन्वन हो सकता है ना सन्टू हो सकता है जो आप रखोगे वह रखोगे यहां और यह यह बॉंड तोड़ोगे तो मेरे भाई यह आपको मिलेगा ब्रेंड़ फिनॉल branded phenol देखो देखो बहुत important question है और आपको मिलेगा CS3 आई क्योंकि आपको याद है carbon oxygen benzene के से जुड़ा हुआ यहां तो ना SN1 हो सकता ना SN2 विकॉज आपको पता इस बाउन को नहीं तोड सकते है इससे नहीं तोड सकते तो इससी को तोड़ो पाऊगे इससे तोड़ोगे तो 18 इधर जाएगा और वोट वोट वीट ओएच 18 प्लस वट वन आई इस देयर यहां आई लग जाएगा नाओ लिकें क्लियर ली फांड इट एंड नाइंध का अंसर नाइंध का अंसर बता हूं इधर भी क्या है यह कारबन एंड ऑक्सिं बेंजीन वाला अईगी सो मेरे भाई नो क्लिवेज नो क्लिवेज ओफ एथर नो क्लिवेज ओफ एथर अरे नहीं तूटेगा यह सडिक मीडियम में भी नहीं तूटेगा समझदार के लिए काफी सारा सेंग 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 एंड चीक है बाकिया आप करना देखलो देखलो वो एथर नहीं तूट तूट पाएंगे नहीं तूट पाएंगे मैं कुछ केश्चन से और लिग देता हूँ लाइक कर्फ कि अटा देता हूँ लाइक 14th केश्चन ले लेकर कि में एच डी ओ में एच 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 आई के 15 करते हैं कि हम पढ़ लाएं एथर क्लीवेज बहुत सारे केस्ट कर लिए नाओ लुक एट दिस केस आप जब ध्यान से देखेंगे तो कुछ केसे ऐसे हैं जहां इस बात का फर्क पड़ता ही नहीं कि तुम कोल्ड चाई ले रहे हो या होट चाई ले रहे हो इस बात का फर्क नहीं पड़ता हूँ लाइक मैं केश्चन देता हूँ आपको और मैंने आपको दिया है कोल्ड चाई है और यह होट चाई है कि यहां फर्क पड़ेगा यहां डिफ्रेंट पूड़क्ट आएगा विप्टींट में यूड़ गेट सेम आंसर क्योंकि यहां कभी कोई रेक्शन हुई नहीं पाएगी आप अब देखिए का करिए गए अश में एच डी ओ में यह अच्छा केस्ट एच एच एटी उपर वाला केस्टन ही मैंने उठा लिया है यह भी करिएगा अच्छा है आपको मजाएगा आप अच्छ इंध नौ थिंग आपको थोड़ा ध्यान से थियान से क्यांस कोई रोकेट साइन्स नहीं लूए इस ह क्यांगा देखिये उपरत्थ एच एटी यह कर लिया थी नहीं है नॉटा देखिए है आदा देता हुदर कोई है इच्छ एटाई आटी ए टीन वासए औ एट नाइन एंथ एलेवन तक कर लिया है हटा देता हुआ है अगे तो नाव लुक अट एटीन तो इडीन तो सॉल करना बहुत इटीन ते अच्छा करके लाइएगा कुस्स करियेगा करने की नाइटीन इस लाइक इसे ही करिएगा सेम केस्टन बहुत सेम सेम है वाई ठीक है तो यह इथर का क्लीवेज है इथर को हम तोड़ रहे थे बाई यूज ऑफ एसेडिक मीने में अच्छा एच्छा इट्स नॉट अलवेज लाइज की ही दिया जाएगा इट माइड बी पॉसबल की आपको मैं यह दे दूँ ओ छी एच्छ तू छी एस्ट्री एड़ एड़ एट्स एम इस इम कॉंसप्ट यह थू प्रोसीडिट इड़ इस तरीक से आगे बढ़ना है इसमें कोई भी टेंशन नहीं लेनी है ठीक है किसी भी का इस तेंशन के लेकर आगे ना बढ़ एक है डिस जागी इस अगीन है यहा थोड़ा सा वह कर लेते हैं कूल एच्छ आई एड हाट है चले तो इस अर्देशन कुछ डिसकस किये हैं कुछ आपके होमवोक हैं आपके हैं इस सेग्मेंट हटा रहा हूं यह आपको करके लान अच्छा अच्छा एक चीज बढ़िया तमीज से करना बहुत इंपोर्टेंट सेग्मेंट है वाई साब आट बस बार मोस्च इंपोर्टन लगा लेना मैं हटा रहा हूं इसी में मैं और जोड़ना चाहता हूं कि एथर के को एसेडिक मीडियम में तोड़ा जा सकता यह इसेडिक कंडिशन केवल एसेडिक कंडिशन में ही वह लीविंग रूप पार्ट लीविंग रूप की तरह भी है करेगा और आप यह कर पाएगे है चलिए अब एक और तरीका है अभी आप क्या यूज कर रहेते हैं लोक एट यह वाजए एथर एच आई मिला था आपको पु हैंचलीमाइन यह मिल था रही अपने कर लिया आपको करना आप पी घया अगर मैंस को वाटर से रेप्लेस कर दो एगर मैं इस आई माइनस नुक्लियो फाईल को वाटर से रिप्लेस कर दो ओगा mía तो यह ऑज़ को सकता था सेंटू करने का प्रयास करता था बट वोटर वीक नुक्लियोफाइल तो यह पॉस्बिल्टी एसनुन की रखेगा बस इतना फरक है तूटेगा यहां पर भी तो मेरे भाई हषबस आओ हते साथ अप्रऊ गा, ह अप्रॉप्लीट अच्छोटेशली हिस Satермification कया हो ग्या हो गया, ह्प्रॉप्लीट प्रॉप्लीट हो गया, है है ओ नॉड्टी cen व variant है, ह größण नुक्छिए ए स्बीटर प्रॉप्लीट प्लीट सब एक वाटर पी लए तहुना है सबकाम अभूरफ नाला हैं कोई 1 ओक मतलब तो मैंने बाई अगेंड सेम गॉंसेप्ट वही लगने वाला है अगर स्मेटिकल है तो नो इस्व अमें दो एलकोहल मिलें रोच और वह क्लिर एफ इडिज वोट वो विलो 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 अ फट इस नों स्मेटिकल एप एटीन ओवर देर तो एक आएगा एटीन एक में यही वाला खेजन रहेगा और एक में इसका यांधिक वोटर है इसका रोंगा तिन ऑगर के डौनों तरफ सेम चीजें तो हाइड़ॉलिस पर एक-डॉली तक यह रहेगा और एक वोटर का जाएगा थिशक्पी अगर यह अलग-छू अटो आप देख सकते है फिर अगेंड दो डिपेंड एप्टी आर यच प्लस आइस हैं यह यह जो और यह रहे हैं हम और यह बहुत आसान है यहार तुम चलो तुम लहीं बताओ स्टार्ट सबसे से पहले एस्ट्रियो प्लस क्या करेगा एच प्लस देगा और वह एच प्लस कौन लेगा इथर लेगा आपको पता है कि यहां क्या बन जाए कि यहां लीविंगर प्रॉक्टोनेट होते ही लीविंगर आज जैसा कि आपको याद हो हमने क्लिवेज ऑफ इथर में साइज में एक चीज मानी थी लेट अस कंसीडर याद आया आपको लेट अस कंसीडर आर डैस ग्रेटर देन आर इन साइज कौन सा छोटा कौन सा बड़ा वाली बात को मुझे एक बात बता दो वाटर है वीक नुक्लियोफाइल वन डिगरी में फिक् प्रफर वर्ट एसन वान एसन वान मेरे वाई यह डिसोसियेट हो जाएगा और एसन वन जो होता है तो बड़े वाले पर खटायन आता है और आई होप आप यह बात समझ पाए हैं इसलिए यहां पर आपको मिलेगा आर डैस प्लस आर डैस प्लस एंड मैं इस ऑक्षिन को 18 लगाई लेता हूं तो आपको ब्रेंडेड ब्रेंडेड आउक्सिन मिला है छोटे वाले के साथ ब्रेंडेड मिला एक छोटे वाले के साथ ना जो वाटर आप लेके आए हैं वो अटाइक करेगा डैस पर एंड यूड़ गेट वाट आर याद रखना तो आजू भी हो यह बाजू भी होए अच्छ अगर काईरल सेंटर है तो आप देखो आपको तीन आंसर मिल सकते हैं अग को तीन आंसर मिल सकते हैं स्टश्ट से इसमें बहुट किलिरल画 दिख गया यह सिंट है अचा सोचो जरा इसमें भी काईरल सिंटर इसमें भी काईरल सिंटर से डारेट जोड़ी हुई बॉUND है यह वाली और यह वाली है तो क्या आप देख पा रहे हैं कि ये वाली काईरल सिंटर की बॉंड हमेशा वही रहेगी क्योंकि ये बॉंड कभी टूटी ही नहीं ये देखें ये बॉंड यही वाली है यानि कि छोटे वाले का कन्फिगुरेशन नहीं चेंज हो रहा है और बड़े वाले पर रिटेंड औ वेरी प्रसाइस रियेक्शन बहुत ज्यादा केस ही नहीं यहां पर सो नोट में हम क्यों यह लिखेंगे कि यह क्या है SN1 मेकानिजम है नौ स्टार्ट चलो केशन कर लेते हैं बहुत आसान है तो सीधा केशन अपने घर ले जाओ आप साओ टीन डाइल्यूट ह2SO4 ठीक है से 18 वन डिगरी में संट्वी होगा टेंशन मत लेना 18 चुक है और कर लेते हैं पूर्थ अगर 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 तो एक निटाइल एटीन के साथ जाएगा और एक सिंपल वाले उसके साथ जाएगा तो एक ब्रेंड़ अल्कोहल होगा और एक देशी अल्कोहल होगा ठीक है नाओ तिंक बूट सेकेंड एटीन लगा हुआ है यहां पर आएगा आपका बाहर वाला वोटर यह से टूटेगा तो इथेनॉल ब्रेंड़ मिलेगा और यह अच्छा लुक एट थार्ड लुक एट थार्ड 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 में यहां वापने प्रोट्रोनेट किया और अगर यहां यहां प्लस बनेगा तो इसका आंसर में लिख देता है तो इसका आंसर में लिख देता है इसका आंसर आएगा ओएच और इसका आंसर आएगा ओएच यह तो बहुत आसान है दोस्तों बाकी केश्चन आप कर लें कि नाटा रहूं लिए एगा है इस पुरानी केश्चन यार को ही पुरानी केश्चन यार वही पुरानी केश्चन होगे हैड़ोलाइज कर लोगे बुद्धि लगाओ लगाओ बुद्धि कर लोगे अगे कि नहीं होगा नहीं ब्रेक होगी नहीं ब्रेक होगी बिल्कुल सही है कि इनकी हाइड़ोलेसिस नहीं कर पाओगे आप कितना भी प्रियास कर लो यह नहीं होने वाले है ठीक है अब एक क्याशन और ब्रेहां सा दे देता हूं अच्छा हाइड़ोलेसिस क्लोथी एक इसी रियेक्षिन है इसमें एरो के पर लिखा है हाइड़ोलेसिस यह लिखा है डालीट एस्टियोस फोर्ट यह लिखा है एक्वस से ल यह बताने की उडूत नहीं है कि वाटर एक्सेस में हाइड़ोलेसिस में वाटर एक्सेस में होता ही इसलिए उल्टा होता है अगर हमें कहीं हाइड़ोलेसिस पूरी नहीं करानी है तो हम एरो के पर लिखते हैं पार्सियल हैड़ोलेसिस क्योंकि अगर-अगर हाइड़ोलेसिस है वर्ड है समझते हैं आप कंप्ली कि अब बेड़ा तोड़ा तमीज से करना इसे हैं को अच्छे कैस्टन्स भी दे रहा हूंगे इसमें अब अब आइधर भी दिया है तो सेम तरीके से ही होगी कॉंसर्ट में कोई बहुत ज्यादा वो नहीं है यह चीज आपने अभी बहुत ज़्यादा देखी नहीं होगी एक ही कारवन पर तीन एथर एक ही कारवन इसे और फो इस्टर बोलते हैं आप इसके हाइड़ोलिसिस करो तो पार्सल हाइड़ोलिसिस पर इस्टर बनता फिलाल आपको पार्सल फुल हाइड़ोलिसिस करनी है तो इसमें कुछ स्टीरियो के क्वेश्टन भी देते हैं लाइड मेरे ख्याल से आपको पता है एड्स में कोई आंसर नहीं आएगा नाइंथ में आएगा एलेवन इसमें कोई आंसर आना ही नहीं है यह उह विदफान फिचानुवाइट बद कोई बींसलॅ तो यह एक संप्षा्जा सकता है बना कर थिके खेर को बिलकुल उसी कॉंसे सब कॉंसेट सेम है ठीक है हटा रहा हूंना से सारी करना है मज़ा आएगा बहुत अच्छे करिश्चन से है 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 ओके तो वी जस्ट फिनिस्ट सब्सक्राइब हर तरीके से खतम कर लिया है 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 यह दो सेग्में जो है इन्हें भी आपने लास्ट नहीं कर लिया है है नाओ अधिस्ट सेग्मेंट की अलकाईल है लाइड दो टाइप की रियक्शन सो कर सकते हैं एक सब्सक्रीशन जिसमें अटाइक करने वाला नुक्लियोफाइल होता था दूसरा केस मैंने आपको बताया था फर्स्ट लेक्च्छर में अई में अलकाईल हलाइड के फर्स्ट ल से निस्ट लिएक्षेंज सो कर सकते हैं कि अलिमिनेशन और यह सब्सक्राइब अधिक है आई इसके बारे में समझते हैं कि अधिक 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 सारे लोग देखेगा अधिक पहले मैं एक जन्रल डफिनीशन बताऊंगा अधिक अ कभी भी elimination होगा तो आप यह देखिएगा कि degree of unsaturation बढ़ रहा होगा degree of unsaturation बढ़ रहा होगा ऐसा क्यों क्योंकि तुम यहां से कुछ eliminate करके भागोगे कुछ atoms या groups लेकर भागोगे तो इधर की क्या sigma bonds valences खाली होगी जहां पर वो लगे थे वहां से उन्हें तोड़ोगे तो वेलंसी खाली होगी फिर वो वेलंसी आपस मिलके पाई bond बनाएं या जो भी bond बनाएं degree of unsaturation बढ़ेगा हमेशा देख सकते हैं आपको मैं बता रहा हूँ यहां से hx निकाल लिया गया ह और x निकाल लिया गया याद करो आप मार्कोनिक ओफ एडिशन से मार्कोनिक ओफ एडिशन से यही बनाते थे इस पर एलकीन पर hx डालते थे तो हैलाइड ही बनता था है तो एडिशन का उल्टा ही elimination होता है एडिशन का उल्टा ही elimination होता है आप देख सकते हैं आप मैंने इससे एक बेस की help से h और x निकाला यह बन गया और आपको याद है इस पर आपने hx जोड़ा था तो यह बन गया तो मैरे बाइडिशन बहुत सिंपल है अच्छा एडिशन में आप देखें degree of unsaturation एडिशन में इसमें कुछ जोड़ोगे तो पाइब और जोड़के सिग्मा बनाओगे ताप साथ समझ रहे हैं कि हम कि बात की चर्चा कर रहे हैं आम लिखते हैं कि वैल कि टू अटम्स या फिर गृपश भी हो सकते हैं when two atoms groups clear are eliminated are eliminated सैयर from any compound from any compound during reaction during a reaction सहयर then reaction is known as then reaction is known as what elimination elimination reaction हम उसे elimination reaction बोलते हैं ठीक है आप लिख सकते हैं it is reverse of addition reaction reverse of addition reaction कोई दूराय नहीं है तो हो गया elimination reaction कि हमें अभी तक definition आ गई दो आटम या गुरुप को कहीं से निकाल लो किसी कंपाउंड से तो वो हो गया elimination reaction एक बच्चा आया मेरे पास कह रहा क्या पढ़ा रहे हैं मैंने का reaction क्या होता है मैंने का दो आटम या दो गुरुप को किसी कंपाउंड से किसी reaction के दौरान निकाल लिया जाए तो रियक्शन को अलिमिने सनी तो उसने का एक मिनट आपने ये बोला है दो चीज़ों को निकालना है मैंने का ह कände अऊफोर है कहां से निकालना है तो इस वह सकते हैं सारे हैं सारे लोग देखेने हैं समझेंगे इस बात को कि हम क्या बात कर रहा है types of elimination reaction लोगो अभी तक आपको किवल यही बताया गया कि दो चीजें निकाल लो अब वो दो चीजें कहां लगी थी compound में ये मैंने नहीं बताया वो दो चीजें compound में कहां लगी थी मैंने नहीं बताया तो सारे लोग देखें एक होता है मेरे भाई इसी लिए one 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 elimination क्या होता भाई लोग one one elimination slash इसे alpha-alpha elimination भी बोलते हैं और कई books में sort में केवल alpha elimination बोलते हैं समझदार के लिए काफी सारा और आप इसके इसके represent करने के तरीके से concept भी समझेना की definition क्या होती होगी स्केंड वांट्यू एलिमिनेशन वन्ट्यू एलिमिनेशन एलफ़ा बीटा एलिमिनेशन मित्र एक बीटा एलिमिनेशन यह कोई भी नाम यूच किया जा सकता है Third One Three Elimination Alpha Gamma Elimination Gamma Elimination Fourth One Four Elimination Alpha Delta Elimination Delta Elimination तो यह Variety हो सकती है एक ने का One Five नहीं होगी क्या One Six नहीं होगी क्या मेरे बाई वो भी हो सकती है और मंझेदार बात क्या है मंझेदार बात क्या है हम अभी से पहले 1-3, 1-4, 1-2 सब पढ़ चके 1-3 भी पढ़ चके 1-2 पढ़ चके 1-3 पढ़ चके 1-4 पढ़ चके अब आपको होगे कब पढ़े हैं क्या आपको एक रियक्शन याद है डी हाइड़ेशन आफ एल्कोहल यहाँ ओएच था एच ओएच तुमने एच ओएच निकाला था डबल बॉंड बनाया था डैट वसे कैंड ओफ वन्टू एलिमिनेशन हम पढ़ेंगे उसे डिटेल में करें फिलाल यह टाइपस ओफ एलिम थोड़ा समझाया वन वन का क्या मतलब अरे यार आपको एच और एक्स की पोजिशन नहीं पता थी अब पता चल लगी वन और वन बोले तो एच वी वन पर है एक्स वी वन पर है यानि कि हम जो दो आटम्स हटाएंगे वह सेन अटम पर ही लगे हुँगे अटा रहो हुए सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट जो है वह एक लोटा वन टू एलिमिनेशन इस चप्टर में नाइन टी एट परसेंट वन टू एलिमिनेशन ही पढ़ लाएंगे आए पताओ क्या वन बौत अलिमिनेटिंग अटम्स सेवाट अटम्स क्या बलेंगे अलिमिनेट अलिमिनेट फों सेंग साइट अगे तो देन सेंड यह अलिमिनेशन आइज इस रोट ते वन में आई ज इस वान मन आ उनमिनेशन क्या वजुआ फिनिवूल न अलिमिनिस अव्शेख एक घ्जांपल गूल एक एक्जाउंपल फस्ट सारे सुनना ऐसा फिनाइल यह फिनाइल यह एच यह सी अल नजरें अपनी दोड़ाओ दियान से देखो और यहां एक बेस है बी माइनस बेस को इसे जनरल कर दिया बी माइनस अभी आ हीटिंग इंट तो आए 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 थोड़ा समझते हैं इस रियेक्शन को मेरे भाई यह है फिनाइल यह फिनाइल यह है डबल बॉन यह है एच यह है आए प्रियास करता है इस कंपाउर्ण में कोई भी बहुत ज़्यादा एसटीक एच मौजूद नहीं है बट एकलोता यही एच है जिस पर हम दाओं खेल सकते हैं बेस हीट भी करना है बेस क्या करेगा इस एच को लेगा तो बेस बी पर माइन बेस जो है वह एच प्लस लेता है तो एच प्लस जब जाएगा तो यहां माइनस को सारे लोग देखना सारे लोग देखना ए जब ये जाएगा तो इस कारवन पर माइनस आ जा जा अगा को अ doctors अ Lake Она और वैटल बनालो या नहीं बनाना है मत बनाओ एस्पी टू और वेडिल बनाना बना लो नहीं बनाना मत मिर्णे यह माइनस आ गया है लेगिन अब सिच्वेशन को बहुत ध्यान से समझना है पूरी और गर किसी एटम पर माइनस आए अगर किसी एटम पर माइनस आए और उसी एटम पर लीविंग गुरूप भ भगा देगा तो मेरे भाई अगर यह सी माइनस में सील माइनस को भगाया सूचों में क्या बुल लाओं यह लीडिंग गुरुप है अगर सी माइनस में सील माइनस को भगाया अगर भुल लाओ अगर अगर भगाया CL minus जाएगा तो क्या छोड़ कर जाएगा CL minus जाएगा तो कार्वन पर plus छोड़ कर जाएगा और इस कार्वन पर already एक minus था minus और plus बताओ neutral कर दोगे मेरे भाई ये निहायती घटिया चीज बन गई ये कार्वन नहीं है मेरे भाई जिस कार्वन पर minus है उसी कार्वन पर CL है तो ये minus इस CL को आज नहीं तो कल हटाएगा तो जब वो हटाएगा तो एक highly unstable चीज बनेगी तो हमारा या system का प्रयास होगा कि वो highly unstable कार्वीन जैसी situation ना create हो अब अगर ऐसी situation ना create हो तो क्या होगा मेरे भाई ध्यान से सुनना हम ये system ये प्रयास करेगा कि इस कार्वन पर वो plus ना आए जो CL के हटने से create हो रहा है meeting होई इदर इस final ने कहा कि हम मेंसे किसी एक को वहाँ electron लेकर मौजूद रहना है ताकि वह plus ना आपाए इस final ने का तुम करो तुम पडोसी हो इस final ने का नहीं डैस तुम करो क्योंकि इसके anti bonding और vital के तुम करीब हो सारे लोग सुनना SN2 की feel आएगी अब जब जब जैसे जैसे ये निकल रहा होगा pH अपनी bond के electron लेके पीछे से इसे support कर रहा होगा होगा क्या इससे CL माइनस के जाने से जो plus आने वाला था दरसल ओ कभी नहीं आएगा क्योंकि pH माइनस इदर से उसे assist करेगा ज़रा ध्यान से देखो यहां क्या बचा pH फिर क्या है single bond यह क्या है C अगर pH माइनस जा रहा है तो C पर क्या आया होगा plus बीच में किती bond है 2 बीच में किती bond है 2 यह C यहां से कौन हड़ गया CL कौन लग गया आकर pH और बदाओ इस कार्वन पर अलड़ी क्या चार्स था minus समझदार के लिए क्या काफी इस सारा आप बोले तो दुबारा बता सकता है मेरे भाई यह प्लस और माइनस जो है यह जो प्लस और माइनस है क्या मेरे इस प्लस माइनस को अठाके बॉन्ड बना दूँ यह बना देना चाहिए यह आंसर आ चुका है बटा इस ट्रिपल बॉन्ड एलकाइन आंसर नहीं समझ में आया है तो दुबारा रिवाइस करके इसी को वीडियो को वापस सुन लीजिएगा सो इस वन वन एलिमिनेशन दोनों चीज़ें जो हटी है वह आप देखें वन वन एक ही पुजिशन पर लगी हुई है आई सो कुछ क्येस्टन लीजिए जो आप अपने घर से करिएगा कि यह एच्छ है यह सील है यह कारवन पर 14 लगा दिया मैंने कि याद रखना है यहां जो सबसे ध्यान देने वाली बात है वह एंटी ग्रुप माइग्रेट होता है कि सीयल का एंटी ग्रुप माइग्रेट होता है यह ध्यान देने वाली चीज़ थी है कि सीयल का एंटी ग्रुप माइग्रेट होता है ठीक है यह वन टू थ्री दो क्यास्टन और दूना में फोर पी एच पी एच डबल वांड एन एच सी एल क्या कर रहा हूं मैं पी एच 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 सी एल पी एच सी एच डबल वांड एन सी एल कुछ गौडबड है ना कुछ गौडबड लग रहा है इस पर बिलकुल लग रहा है यहां एन रखो यहां सी रखो यह मज़दार हुआ यहां एन रखो और यह थीख है है कि एटी इस तो मेरे भाइब बिजस्ट फिनिस्ट अ वन्वन एलिमिनस जोंटा साथ चोटा सा चुनुमनुसाथ और और यहीश्ली विबड़ स्टार्ट वन्ट्वड एलिमिनेस्ट करेंगे तो यह पूरा आप कर ली जाएगा आपके एथर के के न सच्छे खासे हैं वो कर लीजेगा और सीट के लिए हम थोड़ा सा elimination one two elimination हो जाएगा तो हम फिर सीट चलू करें ठीक है नहीं तो कि गाऊ झांगा है कि अक्तू कर अ कि खार हुआ है यहाँ बॉसर कि और शirting कि यह Вас को बड़र हुआ ही कि यहाँ खायां गý। क्लिशे चे तो